तो इस वीडियो में जो हम प्रीमियर लीग का मैच कवर करने वाले हैं वो रहेगा West Ham United versus Tottenham के बीच। मैच का वेन्यू होगा लंदन स्टेडियम, जो कि वेस्ट हैम का होम मैच है। शाम को 6:30 पीएम पे मैच स्टार्ट होने वाला है। अब दोस्तों आप इन दोनों क्लब्स को इस सीजन प्रीमियर लीग के टॉप एट क्लब्स में काउंट कर सकते हैं। अगर मैं आपको पॉइंट्स टेबल दिखाऊं, टॉटनम अभी फिफ्थ और वेस्ट हैम सेवन्थ पोजीशन में है। आठ में अपने पांच मैचेस टॉटनम जीती है, तीन उनकी लॉसेस हैं। डिसेंट नौ गोल स्कोर किए हैं, बारह कंसीड किए, पंद्रह उनके पॉइंट है। ठीक ठाक सी शुरुआत की है टॉटनम ने अभी तक। वेस्ट हैम आठ में चार जीती है, दो ड्रॉज हैं, दो लॉसेस हैं, अच्छे पंद्रह गोल मारे हैं और सिर्फ दस गोल कंसीड किए, फोर्टीन उनके पॉइंट है। तो देखा जाए टॉटनम और वेस्ट हैम दोनों ने ही अभी तक इस सीजन बहुत डिसेंट स्टार्ट किया है। मतलब आप कह लीजिए अबव एवरेज स्टार्ट इस सीजन दोनों ही क्लब्स ने किया है। अब इस मैच में विनर प्रिडिक्ट कर पाना बहुत ज़्यादा मुश्किल है, बिकॉज यहाँ पे वेस्ट हैम टॉटनम को हरा सकती है, टॉटनम वेस्ट हैम को हरा सकती है और ज़्यादा चांसेस तो मुझे एक वन वन टू टू टाइप के ड्रॉ के लग रहे हैं, क्योंकि दोनों टीम्स की स्क्वाड क्वालिटी बहुत ज़्यादा अच्छी है और दोनों ही एक दूसरे को हराने में केपेबल है। फिलहाल के लिए स्मॉल लीग में हम एक बैलेंस साइड बनाएंगे। कुछ प्लेयर्स मैं वेस्ट हैम के पिक करूंगा, कुछ प्लेयर टॉटनम के पिक करूंगा, एक बैलेंस साइड बनाऊंगा। अगर आप ग्रैंड लीग खेल रहे हैं, कुछ कॉम्बिनेशन वेस्ट हैम को फेवर करके बनाना, कुछ कॉम्बिनेशन टॉटनम को फेवर करके बनाना और मोस्ट ऑफ द कॉम्बिनेशन आप वन वन टू टू draw या गोललेस ड्रॉ वाले बनाना, बिकॉज यहाँ पे एक अच्छा चांस है कि दोनों जगह से स्कोर आ सकता है। फिलहाल के लिए आपको दोनों टीम्स की रिसेंट फॉर्म दिखाता हूँ। तो टॉटनम ने जो अपने लास्ट तीन प्रीमियर लीग मैचेस खेले हैं, थ्री वन से सबसे पहले वो आर्सेनल से हारे, उसके बाद कॉन्फ्रेंस लीग मैच खेला, उसकी बात नहीं करेंगे। उसके बाद टू वन से उनकी एस्टन विला से विक्ट्री है और फिर थ्री टू से उनकी न्यू कासल यूनाइटेड से विक्ट्री है। ऑल्दो लास्ट दो लगातार मैचेस जीते हैं, उससे पहले आर्सेनल से एक मैच हारी है टॉटनम, लेकिन आपने देखा होगा तीनों ही मैच में उन्होंने गोल कंसीड किए हैं, यानी कि डिफेंसिव वाइज कोई बहुत अच्छा परफॉर्मेंस टॉटनम का नहीं रहा और आज भी एक्सपेक्टेड है कि वो गोल कंसीड कर सकते हैं। वेस्ट हैम के लास्ट तीन मैचेस आप देखेंगे, यूरोपा लीग की बात मैं नहीं करूंगा। सबसे पहले उन्होंने टू वन से लीड्स को हराया, फिर वो टू वन से ब्रेंटफोर्ड से हारे, लेकिन पिछले मैच में उन्होंने कमबैक किया और वन नील से एवर्टन को हराया है। तो देखा जाए लगभग दोनों की सिमिलर सी फॉर्म है, बीच में दोनों एक एक मैच हारी है, दो जीती है, मतलब कोई बहुत ज़्यादा ना अच्छी फॉर्म है ना बहुत ज़्यादा ख़राब फॉर्म है, दोनों की मिक्स फॉर्म चल रही है, सिमिलर सी फॉर्म दोनों ही क्लब्स की चल रही है। फिलहाल मैं आपको इन दोनों टीम्स के बीच जो लास्ट सीजन दो हेड टू हेड मैचेस हुए उनके रिजल्ट दिखाता हूँ। पहला मैच थ्री थ्री ड्रॉ हुआ था टॉटनम के घर में और दूसरा मैच वेस्ट हैम ने अपने घर में टू वन से टॉटनम को हराया था और आज भी वेस्ट हैम के ही घर में मैच होने वाला है। तो यानी कि वेस्ट हैम अपने घर में जब लास्ट टाइम टॉटनम को हरा सकती है तो आज भी श्योरली हरा सकती है। तो मैंने अभी तक आपको जितने भी स्टेट बताए, पॉइंट्स टेबल दिखाया, सभी चीज़ें मतलब मतलब इन दोनों टीम्स को हम सेपरेट नहीं कर पाए, तो इस वजह से यहाँ पे क्लियर विनर प्रिडिक्ट कर पाना बहुत ज़्यादा टफ है। तो फिलहाल के लिए मैं फिर से बोलना चाहूँगा, स्मॉल लीग में एक बैलेंस साइड में बनाऊंगा, लेकिन ग्रैंड लीग में आप कुछ कॉम्बिनेशन टॉटनम, कुछ कॉम्बिनेशन वेस्ट हैम ऐसे करके फेवर के बनाना और कुछ combination B T T S both team to score वाले जरूर बनाना। अब हम प्रोबेबल लाइनअप पे आते हैं। उससे पहले एक चीज़ कहना चाहूँगा, इस मैच की फाइनल एस टीम और सभी फुटबॉल मैचेस हम Telegram Channel में कवर करते हैं, जिसका लिंक है डिस्क्रिप्शन में, ज़रूर से ज़रूर ज्वाइन कर लीजिए। तो प्रोबेबल लाइनअप पे आते हैं, पहले हम बात टॉटनम की करते हैं। तो टॉटनम यहाँ पे फेवरेट्स तो नहीं है, हम एक बैलेंस साइड बना रहे हैं। तो अगर बैलेंस साइड में मैं टॉटनम के छः प्लेयर पिक कर रहा हूँ, मैं वेस्ट हैम के पाँच प्लेयर पिक करूँगा। अगर मैं टॉटनम के पाँच प्लेयर पिक कर रहा हूँ तो मैं वेस्ट हैम के छः प्लेयर पिक करूँगा। कहने का मतलब यह है किसी एक टाइम को मैं पूरा हैवी फेवर नहीं करने वाला। तो टॉटनम के लिए डॉकटी और सेसेनियन डाउटफुल हैं, ह्यूगो लोरिस इनके गोलकीपर होने वाले हैं। इस मैच में आपको दोनों जगह से अच्छे सेविंग पॉइंट्स देते हुए दिखाई देंगे गोलकीपर्स। अब ये पूरा आपके लक पे डिपेंड करता है कि कौन सा गोलकीपर ज़्यादा सेविंग पॉइंट देगा। सिलेक्शन लोरिस का ज़्यादा है, तो वैसे जो अपोनेंट के फेबियांस के वो भी अच्छे हैं, लेकिन ये कॉल पूरा फिफ्टी फिफ्टी रहने वाला है। चार इनके डिफेंडर है एमरसन, रोमेरो, एरिक डायर और रेगुलॉन। अभी के लिए इनके डिफेंस से मैं उतना ज़्यादा सेटिस्फाई नहीं हूँ, गोल कंसीड कर सकते हैं। तो फिलहाल के लिए मैं इनके बहुत ज़्यादा डिफेंडर पिक नहीं करूँगा। अगर मैं दो डिफेंडर टॉटनम से पिक कर रहा हूँ, दो डिफेंडर मैं वेस्ट हैम से ही पिक करूँगा, या ज़्यादा से ज़्यादा अगर मैं यहाँ से तीन डिफेंडर पिक कर रहा हूँ तो दो डिफेंडर मैं वेस्ट हैम से फिर भी पिक करने वाला हूँ। अभी के लिए मैं सजेस्ट करूँगा ज़्यादा से ज़्यादा दो या तीन ही डिफेंडर पिक कीजिए। अगर कोई यहाँ पे किसी को लग रहा है वन नील या two nil Tottenham clean sheet से जीतेगी, उस केस में चारों डिफेंडर पिक करना। लेकिन मुझे लग रहा है कि वेस्ट हैम भी स्कोर कर सकती है, स्कोरिंग फॉर्म उनकी अच्छी चल रही है, मतलब अटैकिंग फॉर्म वेस्ट हैम की भी अच्छी चल रही है। फिलहाल के लिए इनके डिफेंस में मेरी नंबर वन चॉइस रेगुलॉन रहेंगे। बहुत बहुत अटैकिंग फुल बैक है, ऑफेंसिव स्टेट बहुत अच्छे हैं, ठीक ठाक डिफेंसिव वर्क करते हैं, क्लीन शीट होने में उसके पॉइंट देंगे। ऑलरेडी दो असिस्ट कर चुके हैं, तो रेगुलॉन में मस्ट भी कह रहा हूँ। हाँ एक और चीज़ है, इस मैच में आपको क्रेडिट प्रॉब्लम आ सकती है दोस्तों, तो आपको कुछ बड़े प्लेयर में भी सेक्रीफाइस करने पड़ सकते हैं। तो देखते हैं आगे क्या होता है। अभी के लिए रेगुलॉन मेरी नंबर वन चॉइस है। डायर रोमेरो, अगर आप गेम प्ले देखेंगे अच्छे हैं, रोमेरो से तो न्यू साइनिंग है, बहुत एक्सपेक्टेशन लेके आए, फैंटेसी वाइज अभी तक उतना ज़्यादा खास किया नहीं, लेकिन दोनों आपको रैंडम हेडेड गोल मार के दे सकते हैं, ये बात है। फिलहाल के लिए रेगुलोन के बाद मेरी सेकंड चॉइस एमरसन रहेंगे, जो डिफेंसिव वाइज ठीक ठाक है। अभी जब से यहाँ ला लीगा से यहाँ पे आए ऑफेंसिव स्टेट उतने नहीं दिखाए, लेकिन ये बंदे के पास भी अच्छा असिस्ट पोटेंशियल है। कहने का मतलब यह है, ये भी रेगुलोन की तरह डिफेंसिव ऑफेंसिव पॉइंट दे सकता है, हालांकि अभी तक ठीक ठाक सही किया है। स्टिल अभी के लिए रेगुलॉन में मस्ट पिक कर रहा हूँ। सेकंड चॉइस मेरी एमरसन है, आप डायर रोमेरो में अपने अकॉर्डिंग ले जा सकते हैं, मतलब इन तीनों में रोमेरो, डायर, एमरसन में किसी दो या किसी एक को अपने अकॉर्डिंग पिक कर सकते हैं। अभी के लिए मैं Reguilon then Emerson then Dier Romero में किसी दो या किसी एक के साथ जा सकता हूँ। स्किप डिफेंसिव मिडफील्ड में खेलेंगे, मैं भी स्किप कर सकते हैं, इनसे अच्छे ऑप्शन मिल रहे हैं। ग्रैंड लीग में लो स्कोरिंग टीम में आप ट्राई करना। होयबर्ग दोस्तों एक कंप्लीट मिडफील्डर है, ये बंदा आपको अच्छे खासे टैकलिंग, इंटरसेप्शन, पासिंग के पॉइंट देगा, असिस्ट पोटेंशियल भी बहुत अच्छा है, रैंडम गोल करने में भी केपेबल है, एक गोल एक असिस्ट कर चुका है। लेकिन अभी के लिए क्या है ना, आई थिंक जहाँ तक मुझे याद है 9.5 या 9 क्रेडिट के थे, तो मैं इनको अपनी टीम में पिक नहीं कर पाया, एडजस्ट नहीं कर पाया। वैसे एक ये फैंटेसी एसेट है, हर मैच में 20 से 25 से पॉइंट देते हैं, लेकिन अभी के लिए बहुत क्रेडिट प्रॉब्लम हो रही थी, इस वजह से इनको मुझे सेक्रीफाइस करना पड़ा है। अगर आप कोई ऐसी जगह खेलने हैं जहाँ क्रेडिट प्रॉब्लम नहीं है या आप क्रेडिट मेंटेन कर पा रहे हैं, तो होइबर्ग को मिडफील्ड से श्योरली पिक करना, एक ये रिलायबल सेव पॉइंट हमें देते हैं मोस्टली मैचेस में। तो होइबर्ग इंपॉर्टेंट ऑप्शन है, लेकिन क्रेडिट प्रॉब्लम की वजह से मैं पिक नहीं कर पाया। Lucas Moura hit and miss scorer है, एक मैच अच्छा जाता है, अगले दो तीन मैचेस फ्लॉप रहते हैं, तो ऐसे प्लेयर पे ट्रस्ट करना मुश्किल है और क्रेडिट भी थोड़ा हाई है। अभी के लिए इग्नोर करते हैं, ग्रैंड लीग में ट्राई करना, स्मॉल लीग में मैं इग्नोर करने वाला हूँ। अब जो अटैकिंग मिडफील्ड में एंड डोम्बेले खेलेंगे, मैंने आपको लास्ट टाइम जब टॉटनम का मैच कवर किया था तब भी एक्सप्लेन किया था, फिर से कह रहा हूँ दोस्तों, ये एक मतलब पंट कह लीजिए आप, पंट प्लेयर हो सकता है आपके लिए। ये बंदा रैंडम गोल असिस्ट करने में केपेबल है, ठीक ठाक डिफेंसिव ऑफेंसिव वर्क तो करता है, मतलब डिफेंसिव वर्क मतलब टैकल्स इंटरसेप्शन थोड़े बहुत करता है, पासेस करता है, ऑफेंसिव वर्क मतलब चांस क्रिएट ऑन टारगेट लेता है, लेकिन ये बंदा रैंडम गोल असिस्ट करके दे सकता है और ये हमें सिर्फ 8.5 में मिल रहा है। लास्ट मैच में भी हमने इनको पिक किया, इन्होंने गोल किया था, तो मेरे अकॉर्डिंग तो होइबर्ग जहाँ 9.5 के मिल रहे हैं उनसे अच्छे ऑप्शंस एंड डोम्बेले रह सकते हैं, बिकॉज ये आधे क्रेडिट एक क्रेडिट कम के मिल रहे हैं और ये रैंडम गोल असिस्ट करने में केपेबल है। ऑल्दो होइबर्ग की भी करते हैं, लेकिन ज़्यादा चांसेस एंड डोम्बेले के रहते हैं बिकॉज ये अटैकिंग मिडफील्ड में खेलते हैं। स्टिल होइबर्ग भी रिलायबल ऑप्शन रहेंगे, लेकिन अभी के लिए मैं एंड डोम्बेले के साथ जाऊँगा। अगर आप क्रेडिट बचा पाते हैं इनसे ऊपर आप होइबर्ग को पिक कर सकते हैं, क्योंकि कभी कभी ऐसा भी होता है एंड डोम्बेले रैंडम सब्सिट्यूट हो जाते हैं। केन और सन इस टीम के टू बेस्ट प्लेयर है, मेरे अकॉर्डिंग इनके बिना कोई भी टॉटनम की इलेवन अधूरी है, इनके बिना टीम ही नहीं बन सकती। सन तो इस सीजन रेड हॉट फॉर्म में चल रहे हैं, चार गोल एक असिस्ट ऑलरेडी कर चुके हैं। केन टेलिस्मैन लीडर है टीम के, ऑन पेनल्टीज है, ऑल्दो इस सीजन अभी एक गोल एक असिस्ट है, लेकिन धीरे धीरे फॉर्म में आ रहे हैं और केन ऐसा प्लेयर है किसी भी दिन फॉर्म में हुआ हैट्रिक मार देगा बंदा, तो इन दोनों को तो मैं हंड्रेड परसेंट पिक करूंगा और इन दोनों में से ही रिलायबल आपका कैप्टन वाइस कैप्टनसी ऑप्शन भी बन जाएगा। एक वेस्ट हैम में एंटोनियो है, बाकी केन और सन है, इन तीन में मेरे अकॉर्डिंग आपको कैप्टन वाइस कैप्टन चूज करना चाहिए इस मैच में। तो फिलहाल ये टॉटनम की प्रोबेबल इलेवन है, यहाँ से मैंने आपको लगभग सभी चीज़ें एक्सप्लेन कर दी और ये इनके इस सीजन के प्रीमियर लीग के स्टेट हैं। अपोनेंट की बात करने से पहले एक बार फिर रिमाइंड दिला देता हूँ, इस मैच की फाइनल एसएल टीम और सभी फुटबॉल मैचेस हम Telegram Channel में कवर करते हैं, लिंक है डिस्क्रिप्शन में, जरूर से जरूर ज्वाइन कर लीजिए। इसके साथ ही यूट्यूब चैनल भी सब्सक्राइब कर लीजिए, ऐसी फुटबॉल मैचेस के प्रीव्यू वीडियोस इसी यूट्यूब चैनल में मैं पोस्ट करता रहता हूँ। वेस्ट हैम की बात करते हैं, क्राल और सुफाल बाहर हैं, सुफाल का ना होना बहुत बड़ा लॉस है, इनके मेन चॉइस राइट बैक हैं, तो इनकी इलेवन देखते हैं। फेबियांस्की इनके गोलकीपर होंगे, गोलकीपिंग सिलेक्शन मैंने आपको बता दिया, पूरा फिफ्टी फिफ्टी कॉल है, तो ये पूरा आपके ऊपर डिपेंड करता है। चार इनके डिफेंडर है, बेन जॉनसन, जूमा, ओगबोना और क्रेसवेल। अब जॉनसन नए प्लेयर हैं, सुफाल के रिप्लेसमेंट के तौर पे खेलेंगे, उतना ज़्यादा कुछ खास किया नहीं, पॉइंट लेना है तभी पिक करना, अभी के लिए इग्नोर कर रहा हूँ। मैंने आपको लास्ट टाइम बताया था जूमा और ऑगबोना रैंडम हेडेड गोल मार के दे सकते हैं और लास्ट मैच में वेस्ट हैम के ऑगबोना ने रैंडम हेडेड गोल मारा था। अब ये पूरा लक पे डिपेंड करता है इन दोनों में कौन रैंडम हेडेड गोल मारेगा, तो मेरे अकॉर्डिंग इनमें से किसी एक को आप श्योरली पिक कीजिए। अगर आप इनके तीन डिफेंडर ले आ रहे हैं इन दोनों को पिक कर सकते हैं। फिलहाल के लिए क्रेसवेल मेरी इनके डिफेंस में नंबर वन चॉइस है। लेफ्ट साइड से ये भी आप जैसे मैंने यहाँ पे रेगुलोन को बताया वैसी है, बहुत अटैकिंग फुल बैक है और कुछ कुछ कॉर्नर किक फ्री किक भी लेते हैं, असिस्ट पोटेंशियल है, रैंडम गोल कर सकते हैं, डिफेंसिव वर्क करते हैं, तो क्रेसवेल मेरी नंबर वन चॉइस है। देन मे बी जुमा ओगबोना में किसी एक या दोनों को आप पिक कर सकते हैं अगर आप इनके तीन डिफेंडर पिक कर रहे हैं, लेकिन अभी के लिए मैं क्रेसवेल और जुमा के साथ जाऊंगा। ऑल्दो लास्ट टाइम ओगबोना ने गोल मारा, लेकिन अभी भी मैं जुमा जो कि फॉर्मर चेल्सी प्लेयर है इनको ओगबोना से ऊपर रेट करता हूँ। कॉल आपका है, नंबर वन चॉइस मेरी क्रेसवेल है। आप ओगबोना को जुमा से ऊपर पिक कर सकते हैं, लेकिन मैं अभी के लिए सेकंड चॉइस मेरी जुमा रहेंगे। देन अगर मैं तीसरा ले जाता हूँ डिफेंडर, वो ओगबोना रहेंगे। सूचेक ठीक ठाक प्लेयर है, पिछले सीजन 10 गोल मारते हैं, हेडिंग एबिलिटी अच्छी है, लेकिन इस सीजन अभी तक up to the mark performance नहीं किया, एक गोल एक असिस्ट है। लेकिन सूचेक एक ऐसा बंदा है ना जो कभी भी गोल असिस्ट कर सकता है, लेकिन अभी के लिए थोड़े ज़्यादा क्रेडिट के थे तो मैं पिक नहीं कर पाया, एडजस्ट नहीं कर पाया। अगर आप एडजस्ट कर पाते हैं तो सूचेक श्योरली पिक करना। डेक्लन राइस, ये बंदा दोस्तों एक रिलायबल ऑप्शन हो गया इस सीजन, तो बहुत इंप्रेसिव परफॉर्मेंस कर रहा है, इवन गोल भी मारने लगा है। यूरोपा लीग में दो बैक टू बैक गोल मारे, बिना गोल असिस्ट के भी आपको अच्छे खासे डिफेंसिव टैकलिंग इंटरसेप्शन पासिंग के पॉइंट देगा और क्रेडिट भी बहुत ज़्यादा हाई नहीं है, तो मैं राइस को अभी के लिए पिक करूंगा बिकॉज ये मुझे कम क्रेडिट में भी मिल रहे हैं। अटैकिंग मिडफील्ड में फोर्नाल्स खेलेंगे, प्लेयर अच्छे हैं, आप सब प्लेयर हम पिक नहीं कर सकते, इनसे अच्छे ऑप्शन मेरे पास बेनरामा है, एंटोनियो है और टॉटनम में भी अच्छे अच्छे ऑप्शन है। अभी के लिए मैं इग्नोर कर रहा हूँ, पॉइंट लेना है फोर्नाल पे, फोर्नाल्स पे ले सकते हैं। बेनरामा और एंटोनियो मेरे अकॉर्डिंग 100% पिक कीजिए, जैसे वहाँ से सन और केन है, यहाँ बेनरामा एंटोनियो है, top two player attacking player इस सीजन के जो बहुत अच्छा कर रहे हैं। एंटोनियो पाँच गोल तीन असिस्ट ऑलरेडी कर चुके हैं, ऑन पेनल्टीज है, रेड हॉट फॉर्म में चल रहे हैं, हंड्रेड परसेंट में पिक करूंगा। बेनरामा को भी मैं हंड्रेड परसेंट पिक करूंगा, तीन गोल दो असिस्ट कर चुके हैं और ये एंटोनियो के लिए बहुत ज़्यादा चांस क्रिएट करते हैं और एंटोनियो इनके लिए बहुत ज़्यादा चांस क्रिएट करते हैं, मतलब इन दोनों का लिंकअप प्ले बहुत बहुत इंप्रेसिव है, तो दोनों को मैं यहाँ पे श्योरली पिक करने वाला हूँ। अब जारेड बावन, अब अगर बावन पिक करना है ना दोस्तों, ये फॉरवर्ड सेक्शन में लिस्टेड है, एंटोनियो केन या सन में किसी एक को ड्रॉप करना पड़ेगा। मैं तो फिलहाल केन एंटोनियो सन में किसी भी बड़े प्लेयर को ड्रॉप करने के मूड में नहीं हूँ, इतना बड़ा मैं रिस्क नहीं ले सकता। आपको लेना है, आपको लग रहा है एंटोनियो फ्लॉप जाएगा बावन ले लीजिए, आपको लग रहा है केन या सन में कोई फ्लॉप जाएगा उसके प्लेस में हटा के बावन ले सकते हैं। अभी के लिए मैं बावन को स्मॉल लीग में पिक नहीं कर रहा हूँ। अगर वैसे बावन केपेबल है गोल असिस्ट करने में, लेकिन कंसिस्टेंट बेसिस में नहीं कर पाते, अभी के लिए मैं पिक नहीं कर रहा हूँ। आपको लग रहा है कोई फ्लॉप जाएगा पिक कर सकते हैं, फिलहाल के लिए जीएल में ट्राई करते हैं। तो ये वेस्ट हैम की प्रोबेबल इलेवन है। यहाँ से मैंने आपको लगभग सभी इंपॉर्टेंट प्लेयर्स के बारे में बता दिया। फिर से कह रहा हूँ बेनरामा एंटोनियो हंड्रेड परसेंट पिक कीजिए, क्रेसवेल इंपॉर्टेंट है, जूमा ओगबोना इंपॉर्टेंट है, राइस इंपॉर्टेंट है। बाकी सूचक या और प्लेयर जो मैंने बताया क्रेडिट प्रॉब्लम हो रही है इस वजह से पिक नहीं कर पाया, आप एडजस्ट कर सकते हैं तो कर लेना। अभी के लिए ये इनके इस सीजन के प्रीमियर लीग के स्टैट हैं। फिलहाल जो मेरी प्रिडिक्शन है, मैं जा रहा हूँ एक वन वन ड्रॉ या टू वन टॉटनम या टू वन वेस्ट हैम, मुझे नहीं पता टॉटनम वेस्ट हैम को रहेगी, वेस्ट हैम टॉटनम को रहेगी, इसलिए मैं वन वन ड्रॉ के साथ जा रहा हूँ, लेकिन टू वन इधर साइड ये मैच जा सकता है। फिलहाल जो मेरी डेमोरफ टीम है, गोलकीपर मैंने लॉरिस लिए, आप वेस्ट हैम के ले सकते हैं। दो डिफेंडर यहाँ से एमरसन रेगुलोन, यहाँ से क्रेसवेल जूमा लिए, जूमा के प्लेस में आप अकबोना ले सकते हैं। फॉरवर्ड में तीनों आ गए मेरे main players, Antonio Kane Son, यहाँ बेनरामा आ गए, राइस और एंडोम्बेले आ गए। क्रेडिट प्रॉब्लम की वजह से मैं होइबक और सूचेक को पिक नहीं कर पाया। कैप्टन वाइस कैप्टनसी के ये तीनों बेस्ट ऑप्शन है, पूरा आपके ऊपर डिपेंड करता है आप किनको करते हैं अपने अकॉर्डिंग। फिलहाल के लिए मैं केन या सन के साथ जा सकता हूँ, केन एंटोनियो सन एंटोनियो किसी के भी साथ जा सकता हूँ। तो जो भी मेरी अपडेटेड टीम होगी, जो भी मेरा कैप्टन वाइस कैप्टन होगा, Telegram Channel में अपडेट हो जाएगा, लिंक है डिस्क्रिप्शन में, जरूर ज्वाइन कर लीजिए।